बीजेपी के फायर ब्रैंड नेता वह उनाव से बीजेपी सांसद साक्षी महराज आज सड़क हादसे में बाल बाल बचे दिल्ली से एटा अपने आश्रम लोटते समय साक्षी महराज की फॉर्चिनर गाड़ी को तेज रफतार से आ रहे मिल्क वाहन के टैंकर ने सामने से र जिसे बाइक पूरी तरह चकना चूर हो गई वहीं बताया जा रहा है कि दिल्ली से एटा अपने आश्रम लोटते समय साक्षी महराज की गाड़ी एन एचे क्यानवे हाईवे पर ठीक शहर कुदवाली के सामने अपने आश्रम जा रहे शिकोहाबाद रोड हाथी गेट दे राहे पर तेज रफतार मिल्क वाहन ने पहले उनकी एसकौट गाड़ी पर टक कर मारी उसके बाद बाइक सवार दो बाइक सवार यूव को को रौधने के बाद उनकी खड़ी गाड़ी में सामने से तेस टक कर मार दी जिससे सांसद बाल बाल बच गए लेकिन गनीमत यह थ सामेजिला स्पताल में भरती कराया गया है, जहां उसकी हालत खत्रे से बाहर बताई जा रही है। घटना के बाद भाजबा सांसद साक्षी महराज ने घटना के पीछे किसी का शद्रियंद होने की आशंका जताई है और कहा कि अक्सिडन की घटना को सयंत्र होने से इंकार नहीं किया है। उनका कहना है कि पुलिस मामले की जाच कर रही है। घटना के बाद NH-91 हाईवे पर दो घंटो तक कई किलोमीटर लंबा जाम लग गया। मौके पर पहुची पुलिस ने क्रेन की मदद से हटाया। इस दोरान करीब दो घंटे तक NH-91 पर लंबा जाम लगा रहा। अब इसकी बार में सब पुलिस जाच करेगी मैं ने जानता क्या था। और भी लोग गैल हुआ है। अब द्राइबर को थोड़ी चोट लगी है। आप दियो को ठीक है। आपके कहां चोट आपको चोट के बाल हाथ माईए खोड़ी ची। एटा से आर भी दुए दिखी रिपोर्ट